हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब, आपकी स्टडी कैसी चल रही है हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अभी मैं क्लास 11 का ही Geology का, जिसका टर्म टू का एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है, Geology का 2 जुलाई 2022 को, तो उसका मैं पार्ट फाइव का वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा। तो चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि उत्पत्ति के आधार पर पर्वतों का वर्गीकरण कीजिए, यानी पर्वतों का वर्गीकरण आपको करने बोल रहा है उत्पत्ति के आधार पर, तथा उनमें से प्रत्येक के मुख्य विशेषताएं भी आपको बताने बोल रहा है। तो चलिए इसका आंसर को देखते हैं। तो इसका आंसर है उत्पत्ति के आधार पर पर्वतों का वर्गीकरण, ठीक है, उत्पत्ति के आधार पर पर्वतों का वर्गीकरण। फिर देखते हैं तो कौन-कौन से पर्वत है। तो पर्वत है संग्रहित पर्वत, ठीक है, पहला। दूसरा है वलित पर्वत, तीसरा है, तीसरा पर्वत का नाम देखते हैं हम लोग क्या है, तीसरा है अवरोधी पर्वत, ठीक है। और चौथा पर्वत का नाम देखते हैं हम लोग क्या है, यानी चौथा पर्वत जो प्रकार है, चौथा है आपका, चौथा पर्वत का नाम है गुंबदाकार पर्वत, ठीक है, क्या है, गुंबदाकार पर्वत। और अवशिष्ट पर्वत पांचवा। इस प्रकार पांच भागों में बांटा गया है पर्वतों को, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके डिस्कस करते हैं चारों को, पांचों को, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले संग्रहित पर्वत क्या है, तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है संग्रह करना है, ठीक है। तो वे पर्वत जिनका निर्माण शैलों के संचय यानी संग्रह से होता है उन्हें संग्रहित या संचय वृत्त पर्वत कहते हैं, ठीक है। इसके उदाहरण में विसुवियस जो इटली का है, ठीक है, एटना भी इटली का पर्वत है, कोनिया, किलिमंजारो इत्यादि इसका उदाहरण हो जाएगा संग्रहित पर्वत का। फिर देखते हैं हम लोग वलित पर्वत के बारे में देखेंगे, ठीक है, वलित पर्वत के बारे में देखेंगे। तो वलित पर्वत, तो इस प्रकार के पर्वतों का निर्माण भूपृष्ठ पर उत्पन्न मोड़ों के कारण होता है, ठीक है। जो भूपृष्ठ पर जो मोड़ उत्पन्न होते हैं ना, उसके कारण होता है। आंतरिक शक्तियों के कारण अवसादी शैलों पर मोड़ उत्पन्न होता है। किसके कारण? आंतरिक शक्ति यानी अंदर में प्रवाहित करने वाले कारकों के कारण अवसादित शैलों में, शैलों में मोड़ उत्पन्न होते हैं, मोड़, ठीक है। और मोड़ या वलन, इसी को वलन भी बोलते हैं, और इसी कारण इसको मोड़दार पर्वत या वलित पर्वत भी, वलन के लिए वलित पर्वत और मोड़ के लिए मोड़दार पर्वत इसका नाम दिया गया, ठीक है। और वलित पर्वतों की उत्पत्ति भू, अ, उत्पत्ति भू अभिनतियों, अ, यानी जियोसिंक्लाइन में हुई है। तो भू अभिनति का मतलब होता है कि, अ, भू अभिनति का मतलब अभी आपको देखिए यहाँ पर मैं बताता हूँ, भू अभिनति का मतलब समझाता हूँ, ठीक है। देखिए भू अभिनति यानी जल निकास होता है, ठीक है। भू अभिनति मतलब होता है जल निकास, जल निकाय यानी जल का सिस्टम होता है जहाँ पर तलछट का लगभग निरंतर जमा होता है, यानी वैसा जगह जहाँ पर तलछट ज़्यादा जमा हो जाता है, ठीक है। और या फिर दूसरे शब्दों में यदि आप बोलें तो भू अभिनतियाँ लंबे या अपेक्षाकृत संकरे जलीय गर्त है, यानी जल का ये गर्त है, ठीक है, लंबा है और अपेक्षाकृत संकरा है, फैला है, ठीक है। और जल का गर्त होता है यानी गड्ढा जैसा होता है जहाँ पर गर्त यानी गहराई में जहाँ पर तलछट जमा रहता है, तलछट, ठीक है। और ये अवसादों के निक्षेप के साथ ही नीचे धंसते रहते हैं और ये दलदल जिस तरह रहता है उसी तरह ये नीचे धंसते रहते हैं। तो ये होता है अभिनति का मतलब, ठीक है। तो उसी तरह बलित पर्वतों का जो निर्माण हुआ ना अभिनतियों में हुआ है, तो यही यहाँ पर लिखा गया। तो अब इसको हम कैसे अभिनतियों में वो इसको थोड़ा देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक फिगर है, आप इसको ध्यान रखिए, ठीक है। ये फिगर है आपका बलित पर्वत का, इस तरह बलित पर्वत का इमेज रहता है, इस तरह देखिए मोड़दार रहता है, ठीक है, इस तरह का मोड़दार रहता है, इसीलिए इसको बलित पर्वत या मोड़दार पर्वत भी बोलते हैं। और इसकी जो रचना होती है ना वो इसके लक्षण के बारे में देखें तो अवसादी चट्टानों से इसकी रचना होती है, यानी बलित पर्वत का। और इन पर्वतों की सागरीय, इन पर्वतों में सागरीय जीवाश्मों की प्राप्ति होती है, यानी सागर में पाए जाने वाले जीवाश्म इन दोनों की हमको प्राप्ति होती है बलित पर्वतों से, ठीक है। और इन पर्वतों की चौड़ाई जो है ना वो लंबाई से कम होती है, यानी लंबाई इसका अधिक होता है, देखिए लंबा है एकदम और इसका चौड़ाई बहुत कम है, देखिए चौड़ाई बहुत कम है, ठीक है। यानी इन पर्वतों की आकृतियाँ प्राय चापाकार व पार्श्वीय खिंचावदार होती है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद इन पर्वतों की ये हो गया, इन सारे लक्षणों के कारण ही देखिए इन सारे लक्षणों के से पता चलता है कि वलित पर्वतों का जो उत्पत्ति है ना वो भू अभिनतियों में हुई है, यानी जो जल के निकाय जहाँ पर गर्त, जहाँ पर ज़्यादा तलछट जमा रहते हैं और धंसते रहते हैं गहराइयों में, और जिससे ऊपर की ओर प्लेटें ऊपर उठती है, तो उस प्रकार बलित पर्वत का निर्माण, यानी ये भू अभिनतियों से बलित पर्वत का निर्माण होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अवरोधी पर्वत को देखेंगे, ठीक है। तीसरा पर्वत का प्रकार है, जब पृथ्वी के आंतरिक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप किसी क्षेत्र के शैलों में दरार उत्पन्न हो जाती है। देखिए शैलों में जब दरार उत्पन्न होती है और उन दरारों के आसपास, उन दरार के ही आसपास, ठीक है, आसपास का जो क्षेत्र रहता है ना वो धंस जाता है, जो दरार के आसपास का क्षेत्र धंस जाता है और जो बीच वाला भाग बच जाता है वो स्थिर रहता है, यानी अपना ही जगह पर खड़ा रहता है। तो यह स्थिर भाग को ही आप क्या बोलेंगे, इन निकटवर्ती भाग में ऊंचा उठ जाता है और ऊंचे, इसी ऊंचे उठे हुए भाग को अवरोधी पर्वत बोलेंगे। उसका साइड वाला भाग धंस जाता है और बीच में उठा रह जाता है और उसी उठा हुआ भाग को हम लोग अवरोधी पर्वत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इसके उदाहरण यदि आप देखेंगे तो वासेज और ब्लैक फॉरेस्ट है, ठीक है, वासेज और ब्लैक फॉरेस्ट है, ये यूरोप के है, ठीक है, ब्लैक फॉरेस्ट देखिए। उसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट में गुम्बा, गुम्बदाकार पर्वत, यानी गुम्बद के जैसा जो दिखते दिखने वाला पर्वत है उसको गुंबदाकार पर्वत, ठीक है, कहते हैं, ठीक है। तो देखते हैं पृथ्वी के आंतरिक हलचलों में भूपृष्ठ के सेलें टूटने के बजाय, यानी जब पृथ्वी के नीचे जो हलचल होता है ना प्लेटों में, तो उस समय आंतरिक हलचलों के कारण भूपृष्ठ तो टूटना चाहिए, तो उस तरह सेलों के टूटने के बजाय सेल टूटना चाहिए, तो जबकि सेल टूटने नहीं होते हैं, नहीं टूटते हैं, बल्कि क्या होता है सेल जो है ना वो गुंबदाकार के रूप में एक दूसरे के ऊपर उठ जाती है, यानी गुंबदाकार रूप में वो ऊपर उठने लगती है, वो टूटती नहीं है हलचल के कारण पृथ्वी के अंदर, ठीक है। तो ऊपर की ओर उभरे गुंबदाकार भाग ही गुंबदाकार पर्वत कहलाते हैं, ठीक है। तो जो ऊपर की ओर उठती है उसे गुंबदाकार भाग के रूप में, तो उसी को गुंबदाकार पर्वत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इसका उदाहरण यदि आप देखें तो हेनरी पर्वत जो अमेरिका में स्थित है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अवशिष्ट पर्वत। तो अवशिष्ट जैसे नाम से ये पता चल रहा है कि जो फालतू में बच जाता है, यानी इस प्रकार के पर्वत पुराने पठारों और पर्वतों के अवशेष से होते हैं, यानी अवशेष होते हैं, यानी पुराने पठार, जो पुराने पठार है और पुराने पर्वत है, ठीक है, उनके अवशेष जो होते हैं ना उसी को हम अवशिष्ट पर्वत कहते हैं। और इसका उदाहरण यदि आप देखेंगे तो विंध्य जो कि भारत की है, विंध्य पहाड़ियाँ, और कैमूर पर्वत ये भी भारत में, और न्यूयॉर्क का कैटस्टिल, कैटस्किल पर्वत, कैटस्किल जो न्यूयॉर्क में है, ठीक है। तो ये आपका अवशिष्ट पर्वत है जो अभी फालतू में बचा हुआ है, ठीक है। तो अब ये हो गया। तो अभी भू अभिनति तो मैंने पहले ही बता दिया था। तो ये था एक छोटा सा क्वेश्चन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक सवाल पूछ सकता है, मान लेते हैं ये नहीं आए तो आपको इस तरह से भी ये सवाल पूछ सकता है कि जो बलित पर्वतों का निर्माण भू अभिनतियों में हुई है, आप इसको वर्णन कीजिए। तो इस तरह से आप यहाँ तक आंसर लिख दीजिएगा ना तो चल जाएगा यहाँ तक, अब अभिनतियों में हुई है, ठीक है। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा आप हमको कमेंट बॉक्स में बताइए, और यदि थोड़ा सा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हमारे चैनल थोड़ा बच्चों तक पहुंच सके और वे भी सब्सक्राइब करें, ठीक है। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और, और क्या कहेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के साथ बने रहिएगा चैनल के साथ। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।